नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल किसानों की पाठशाला में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे कि आप अपनी आलू की फसल पर पहली स्प्रे कब लगाएँ, पहली स्प्रे में किन किन दवाओं को लगाएँ और पहली स्प्रे के सही समय पर लगाने के हमारी फसल में क्या क्या फ़ायदे देखने को मिलते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आलू की फसल में पहली स्प्रे लगाने का सही समय क्या है। तो किसान भाइयों, जब आपकी आलू की फसल लगभग 20 से 30 दिन के बीच की हो तो इस अवस्था पर आपको अपनी आलू की फसल में पहली स्प्रे लगानी है। किसान भाइयों, यदि आप अपनी आलू की फसल में पहली स्प्रे सही समय पर लगाते हैं तो इसके कई फायदे आलू की फसल में आपको देखने को मिलते हैं। जैसे आलू के पौधे रोग मुक्त रहते हैं, पौधे मोटे, तंदुरुस्त और हरे भरे रहते हैं, पौधों में ब्रांचेस ज़्यादा निकलती हैं, पौधों की जड़ों का विकास तेज़ी से होता है, जड़ों में ट्यूमर की संख्या ज़्यादा बनती है, जिससे कि आलू की संख्या आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि आपको पहली स्प्रे में किन किन दवाओं को लेना है। तो आपको किसान भाइयों मार्केट से जो दवाएं लेकर आनी है वो लानी है एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस। इसकी हम मात्रा की बात करें तो इसकी एक किलोग्राम मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेनी है। दूसरा इसके साथ आपको लेना है ह्यूमिक एसिड। ह्यूमिक एसिड की मात्रा की बात करें तो इसकी 500 सौ एम एल मात्रा आपको प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। और तीसरा इसके साथ आपको लेना है एम पैंतालीस। एम पैंतालीस की मात्रा की बात करें तो इसकी 500 ग्राम मात्रा आपको प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। और इनके साथ चौथा आपको ऐड करना है एक इंसेक्टिसाइड। इंसेक्टिसाइड के रूप में आप इमीडा क्लोरोपिड 17.8 परसेंट वाला ले सकते हैं। इसकी मात्रा की बात करें तो इसकी 100 एम एल मात्रा आपको प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। किसान भाइयों, इन सभी दवाओं को आपको मार्केट से लेकर आना है और मार्केट से लाकर इनका अच्छी तरह से घोल तैयार करके अपनी आलू की फसल पर छिड़काव करना है। किसान भाइयों, घोल तैयार करते समय इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि एन पी के उन्नीस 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 का घोल आपको अलग तैयार करना है और बाकी सभी दवाओं का घोल आपको अलग तैयार करना है। किसान भाइयों, जब अपनी आलू की फसल में आप 20 से 30 दिन की अवस्था पर इन दवाओं का छिड़काव करते हैं तो आपको अपनी आलू की फसल में बहुत ही शानदार परिणाम देखने को मिलेंगे और आपको अपनी फसल से एक बढ़िया उत्पादन देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें।